हेलो डियर फ्रेंड, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एजुकेशन में। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी कि सी टेट के मॉक टेस्ट किस प्रकार से आप दे सकते हैं। आप अपने घर बैठे मोबाइल से, यदि आपके पास लैपटॉप नहीं है, कंप्यूटर नहीं है, तब भी आप अपने जो है मोबाइल से सी टेट का मॉक टेस्ट घर बैठे दे सकते हैं। तो आपको क्या करना है वो सारी चीज़ें हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सी टेट का ऑफिशियल जो है साइट है और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सेंट्रल एलिजिबिलिटी टेस्ट जो है सी टेट की ऑफिशियल साइट पर हम लोग डाल आ गए हैं। आपको करना कुछ नहीं है, आप जैसे गूगल पर जाएंगे तो वहाँ पर आप C B S E C TET 2022 डाल दें और आपके लिए ये पेज ओपन होके आ जाएगा। तो इस प्रकार से हम लोग इस ऑफिशियल साइट पर आ गए हैं और अब हमको इसको जो है यहाँ पर आपको लिंक मिलेगा। यहाँ पर आपको लिंक दिया हुआ है जो सी टेट के मॉक टेस्ट के लिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यूजफुल लिंक मॉक टेस्ट, यहाँ पर आप आएंगे और जैसे ही इस मॉक टेस्ट पर क्लिक करेंगे तो एक जो है इस प्रकार से आपको लिखा हुआ मिलेगा सी टेट नाइस इन जो है इस प्रकार से। तो आपको यहाँ पर ओके कर देना है। जैसे ही आप ओके करेंगे आप जो है आपके लिए जो है सी टेट का जो पेज है वो ओपन हो जाएगा। तो इस प्रकार से जो है जिस प्रकार से आप कंप्यूटर में सी टेट का पेपर देते हैं जाके, उसी प्रकार का यहाँ पर आपके लिए ये पेज ओपन हो जाएगा। अब आपको करना क्या है, आपको यहाँ पर लिखा मिल रहा है सिग्न इन, तो आपको इस सिग्न इन पर जो है क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे थोड़ी देर प्रोसेस होगी, कुछ टाइम लग सकता है और उसके बाद आपके लिए ये पेज ओपन हो गया। ये इंस्ट्रक्शन यानी कि निर्देश का पेज है और यदि आपको इंग्लिश में पढ़ने में प्रॉब्लम हो रही है तो आप इसे हिंदी में कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो है व्यू इन, व्यू इन यानी कि आप किस में देखना चाहते हैं, हिंदी में देखना चाहते हैं या आप इंग्लिश में देखना चाहते हैं। आप अपनी लैंग्वेज को यहाँ से आसानी से व्यू इन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर यदि आप हिंदी में देखना चाहते हैं तो जैसे ही आप हिंदी में क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं ये सारी चीज़ें जो है आपको हिंदी में लिखी हुई मिल रही हैं। यहाँ जो भी दिशा निर्देश दिए गए हैं वो सभी आपको यहाँ पर देखिए ये हिंदी में लिखे मिल रहे हैं ये सारी चीज़ें। तो इस प्रकार से ये आप देख सकते हैं कि आपको जो है ये सभी प्रश्न जो है डेढ़ सौ हल करने में आपको डेढ़ सौ मिनट का समय दिया जा रहा है। और इस प्रकार से जो कंप्यूटर का जो कंप्यूटर में ही जो है घड़ी लगी होती है तो वो काउंटडाउन जो है टाइमर चलता रहता है, वहीं से आप अपने टाइम को देखेंगे। और स्क्रीन के दाहिने कोने पर एक प्रश्न पैलेट प्रत्येक प्रश्न के लिए निम्न में से कोई एक स्थिति प्रकट होगी जो है प्रकट करेगी, तो वो आपको चीज़ें देखनी है। जैसे कि आप अभी तक प्रश्न पर नहीं गए हैं तो आपको वो प्रश्न का जो ऑप्शन है इस प्रकार का मिलेगा। आपने प्रश्न का उत्तर नहीं दिया है तो वो रेड रहेगा। आप प्रश्न का उत्तर दे चुके हैं तो वो ग्रीन कलर का हो जाएगा। आपने प्रश्न का उत्तर नहीं दिया है पर प्रश्न को पूर्वविचार के लिए चिन्हित किया है तो आपका जो है प्रश्न का कलर इस प्रकार का हो जाएगा। तो ये चीज़ें आपको समझनी होंगी। पेपर से पहले आप यदि जो है इस वीडियो को देख लेते हैं तो आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। तो इस प्रकार से आपको ये देखना है। और इसके बाद जो है सभी जो भी आपको यहाँ पर लिखा हुआ मिल रहा है इंस्ट्रक्शन, और इसके लिए टाइम होता है तो आप जो है इस टाइम का यूज करें और इनको सभी को अच्छे से पढ़ें। और यहाँ पर देखिए ये जो ऑप्शन, जो भी पॉइंट है, इनको सभी को अच्छे से लें। अपना उत्तर सुरक्षित करने के लिए आपको सेव नेक्स्ट पर क्लिक करना ज़रूरी है। जब आप अपना जो भी ऑप्शन सिलेक्ट करते हैं, उस ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट आपको लिखा मिलेगा। आप उस पर ज़रूर जो है एक बार क्लिक करें, जिससे कि आपका जो आंसर है वो सुरक्षित हो सके, यानी कि सेव हो सके। तो इस प्रकार से आपको करना है और इसके लिए यहाँ पर और भी चीज़ें हैं, वो सभी चीज़ें आप जो है कंटिन्यू इनको सही से पढ़ें और सभी को अच्छे से समझें। एक बार पहले से ये चीज़ अपना जो है मॉक टेस्ट मोबाइल से दे लें या आपके पास लैपटॉप है, कंप्यूटर है, जो भी है तो उससे आप दे लें। उसके बाद यहाँ पर आपको करना क्या है, सभी जो निर्देश है पढ़ने के बाद यहाँ पर ये नेक्स्ट लिखा है, नेक्स्ट पर आप क्लिक करेंगे। जैसे ही आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, आपके साथ जो है इस प्रकार का पेज ओपन होगा। तो यहाँ पर आपको जो है ये फिर से आपको जो है यहाँ पर हिंदी इंग्लिश जिस लैंग्वेज में आप चाहते हैं आप कर सकते हैं। हम यहाँ इंग्लिश सेलेक्ट कर रहे हैं तो देखिए यहाँ पर सब कुछ इंग्लिश में लिखा हुआ मिलेगा। और यहाँ पर देखिए मैंने निर्देश पढ़ लिया है, तो इस कॉलम पर आपको जो है ये जो कॉलम है यहाँ पर आपको टिक करना होगा। देखते हैं इस प्रकार से यहाँ पर देखिए ये चिन्ह बन के आ गया है सही का। जैसे ही यहाँ पर टिक करते हैं तो ये सही का जो चिन्ह बन के आ गया है, तो इसी प्रकार से आपको भी टिक करना होगा। और उसके बाद यहाँ पर लिखा है I am ready to begin, यानी कि हम इसे जो है शुरू करने के लिए तैयार हैं। वहाँ पर आपको जो भी टाइम दिया जाएगा, क्लास में जो भी आपके टीचर्स होंगे वो आपको ये सारे निर्देश एक बार बता देंगे कि अब आपको क्या करना है। यदि आपको कोई चीज़ नहीं समझ में आती है तो आप अपने आप भी उनसे पूछ लें एग्जाम शुरू होने के पहले पहले। तो अब हम I am ready to begin पर क्लिक कर रहे हैं। जैसे ही हम यहाँ पर क्लिक करते हैं कुछ टाइम लगेगा और प्रोसेस होने में देखिए ये प्रोसेस हो रही है और आपका अभी जो है बहुत जल्द पेज ओपन हो जाएगा आपके पेपर का। तो आप देख सकते हैं ये आपका जो है पेपर का जो है पेज जो है ओपन हो गया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका जो है टाइम, ये देखिए आपका जो है टाइम यहाँ पर जो है वो टाइम ये शुरू हो गया है। और इस प्रकार से आपको जो है ये क्वेश्चन और यहाँ पर ये सारी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। ये आपका क्वेश्चन है और क्वेश्चन के बाद आपको जो है यहाँ पर एक मिनट मैं आपको मोबाइल को जो है एक बार रोटेट करती हूँ ताकि जो है आपको चीज़ें समझ में आ जाएं, क्योंकि स्क्रीन भले ही छोटी हो, हो गई हो लेकिन आपको चीज़ें समझ में आ रही होंगी। उस टाइम जो है क्वेश्चन पूरा नहीं आ रहा था तो थोड़ी आपको समझने में प्रॉब्लम हो सकती थी। आप देख सकते हैं ये रेड है और यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन लिखा है। मैंने जिस क्वेश्चन का आंसर नहीं दिया है वो रेड है और इस प्रकार से ही आपको भी देखने को मिलेगा। यदि हम देखिए एक क्वेश्चन लिखा है और ये उसके चार जो है ऑप्शन दिए हैं। जब हम किसी भी ऑप्शन को यहाँ पर सिलेक्ट करते हैं, मान लीजिए हमने सेकेंड वाले ऑप्शन को सिलेक्ट किया है, यहाँ पर हम क्वेश्चन पढ़ के कुछ नहीं कर रहे हैं, सिर्फ हम एक आपको बता रहे हैं कि आपको किस प्रकार से करना है। और जो भी आप चाहें वो आप जो है कुछ, कुछ आंसर सिलेक्ट करते हैं जो भी। तो मैंने यहाँ पर मान लीजिए ए को सिलेक्ट किया है, जैसे ही मैंने ए को सिलेक्ट किया है उसके बाद हमको सेव एंड नेक्स्ट, ये सेव एंड नेक्स्ट का जो नीचे ऑप्शन मिल रहा है यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही हमने सेव एंड नेक्स्ट किया है, देखिए आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरा जो है सेकंड वाला जो क्वेश्चन है वो ओपन हो गया है। एक मिनट, फर्स्ट का क्वेश्चन जो है जो सेव नहीं हुआ है।
फर्स्ट वाले का सेव नहीं हो रहा है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका ये सेव हो जाएगा। आपको सेव एंड नेक्स्ट करना है। जब आप सेव एंड नेक्स्ट करेंगे आपका जो है दूसरा क्वेश्चन ओपन हो जाएगा। इसी प्रकार से आपको जो है पूरा जो है पेपर करना है और ये टाइम आपका कंटिन्यू चलता रहेगा और जब लास्ट होगा तो आपका टाइम यहीं पर ख़त्म हो जाएगा। बट आपको ये चीज़ याद रखनी है, जब आप क्वेश्चन को सिलेक्ट करेंगे तो आपको सेव एंड नेक्स्ट करना है और जब तक आप सेव एंड नेक्स्ट नहीं करेंगे आपका जो है क्वेश्चन आगे नहीं जाएगा। तो इस प्रकार से जो है आपको चीज़ें करनी है और इस प्रकार से आपको जो है सारे क्वेश्चन के आंसर देने हैं। तो फ्रेंड्स, ये छोटा सा वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो सकता है, तो आप इन चीज़ों को ध्यान रखें और आपको कैसे क्या करना है वो सारी चीज़ें लगभग लगभग इस वीडियो में क्लियर कर दी गई हैं। और जब लास्ट में आपका पूरा पेपर हो जाएगा तो ये सबमिट पर आपको क्लिक करना है, इसके पहले आपको क्लिक नहीं करना है। जब आपका पूरा पेपर हो जाएगा और उम्मीद क्या है कि ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी और ये टाइमर चलता रहता है, डेढ़ सौ मिनट मिलते हैं, तो इससे पहले आपको सबमिट करने की ज़रूरत भी नहीं है क्योंकि आराम से माइनस मार्किंग है नहीं है, आप आराम से एग्जाम कीजिए और ज़्यादा कुछ जो है इसमें है नहीं। बस आपको यही चीज़ें समझनी होती है कि आपको क्वेश्चन का ऑप्शन सेलेक्ट करना है और सेव एंड नेक्स्ट करना है। उम्मीद करते हैं सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। तो वीडियो को ज़्यादा बड़ा नहीं करते हैं फ्रेंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।